नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष live phone in interactive session में, जिसे आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 10 पर और बाद में आप इसकी स्ट्रीमिंग NCERT YouTube official पर भी देख सकते हैं। आपके साथ अगले आधे घंटे के सफ़र में मैं याशु गांधी, और आज का जो हमारा विषय है वो है साइंस क्लास टेंथ, और जो टॉपिक है वो है Carbon and its Compounds। और इस विषय को आपको डिटेल में एक्सप्लेन करने के लिए जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, आइए आपका भी उनसे परिचय करवा देते हैं। हमारे साथ जो खास मेहमान हैं वो हैं डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन GNCT Delhi से, अ, टीजीटी नेचुरल साइंस में Mr_Sunit Saathi sir. Good afternoon and very warm welcome to you in this session.
Thank you Yashu ma'am and thank you और नमस्कार सभी बच्चों को।
तो सर से हम इस विषय पर समझेंगे, चूँकि क्लास टेंथ है, आपके बोर्ड होने वाले हैं, तो आपका जो टैब है या पेपर पेन आपके पास ज़रूर होगा, होना भी चाहिए, नहीं है तो उसको लेकर आइए। तब तक हम आपको बताते हैं खास बात कि हमारे जितने भी नंबर स्क्रीन पर आपको दिखाए जा रहे हैं, आप उनके माध्यम से हमसे संपर्क कर सकते हैं। सेशन के दौरान अगर कोई भी क्वेरीज है आपकी, कोई क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं तो वो भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा सेशन से जुड़ा हुआ या हमारे किसी भी और कार्यक्रम से जुड़ी हुई कोई भी क्वेरीज, कोई भी feedback आप देना चाहते हैं तो आप हमारा जो ईमेल का पता है उसके माध्यम से भी कर सकते हैं हमसे संपर्क। तो पेन पेपर आप ले आए होंगे, साइंस की बात है, आ, तो बढ़ते हैं आगे। Carbon and its Compounds हमारा आज का जो विषय है। आ, सर, आ, इससे पहले का जो हमारा जो सेशन हमने बच्चों के साथ किया है क्लास टेंथ के, एक छोटा सा रिवीजन उस पर क्विक, आ, रिकैप करते हैं और उसके बाद फिर आज के टॉपिक पे आगे बढ़ते हैं। सर
जी बिल्कुल। तो नमस्कार बच्चों, आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। हाँ, जैसा कि आपको पता है पिछले सेशन हमने जो Carbon and Compounds का पहला सेशन किया था उसका एक रिकैपिचुलेशन हम कर लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हमने डिस्कस किया था। जैसे some of the interesting facts about carbon, importance of carbon compounds, bonding in carbon compounds, covalent compounds, catenation, tetravalence, sharing of electrons, isomerism, formation of saturated and unsaturated hydrocarbons, and double bond, single bond and triple bonds formation in saturated and unsaturated hydrocarbons, and allotropes of carbon, diamond, graphite and fullerene.
अब हम आगे बढ़ते हैं बच्चों। Uh, first of all we will talk about again you know for a little bit saturated and unsaturated hydrocarbons. A hydrocarbon in which carbon atoms are connected by only single bond, एक बॉन्ड के द्वारा जब वो दूसरे Carbon एटम या हाइड्रोजन एटम के साथ Carbon के एटम जुड़ते हैं, उस तरह के मॉलिक्यूल्स को बच्चों हम सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं, जिनको हिंदी में हम संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स को हम एल्केन्स भी कहते हैं। द जनरल फॉर्मूला जो इनका होता है वो होता है C N H two N plus two, जहाँ पे एन जो होता है वो नंबर ऑफ Carbon एटम्स होता है in one molecule of alkane. जैसे कि एग्जाम्पल में हम दिखा रहे हैं, यहाँ पे हमने मीथेन का एग्जाम्पल दिया है। उसके बाद हम यहाँ पे, अ, सेकंड जो हमारा है सी टू एस सिक्स, जिसका जो मोलिकुलर फार्मूला है वो भी हम यहाँ पे दे रहे हैं, इथेन। उसके बाद फिर आप प्रोपेन, ब्यूटेन, हेक्सेन, इस तरह के ये सारे मॉलिक्यूल्स जो हैं वो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स के होते हैं। नेक्स्ट है बच्चों अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स, जिसको हम हिंदी में असंतृप्त हाइड्रोकार्बन बोलते हैं, और इनको हम दो नामों से जानते हैं, एल्कीन्स और एल्काइंस। तो बच्चों ये वो हाइड्रोकार्बन होते हैं जहाँ पे Carbon के एटम जो हैं वो डबल बॉन्ड बना के या ट्रिपल बॉन्ड बना के दूसरे एटम्स Carbon के या हाइड्रोजन के एटम्स के साथ बॉन्डिंग बनाते हैं और कोवलेंट बॉन्ड की फॉर्मेशन करते हैं। तो इस तरह के दो बॉन्ड वाले या तीन बॉन्ड वाले जितने भी कंपाउंड्स होते हैं जो Carbon के द्वारा बनते हैं उनको हम अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं।
बिल्कुल, और शायद ये सर बोर्ड के लिहाज से भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि What's the difference between saturated Carbon, अ, और अनसेचुरेटेड Carbon, जिसे बहुत ही सिंप्लीफाई, अ, शब्दों में सर ने एक्सप्लेन किया कि किस तरीके से, अ, संतृप्त और असंतृप्त ये ज-, अ, जो दोनों, अ, इसकी जो फॉर्म है वो क्या है, और इसको आप समझिए भी और नोट डाउन भी करते चलिए।
बिल्कुल। जी जी। संतृप्त एसिड जी। तो इनको बच्चों दो नामों से इनमें जो हम जाने जाते हैं, एक है अल्कीन्स, जिसमें जो बॉन्ड जो फॉर्मेशन होता है वो डबल बॉन्ड का होता है। जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पे इथीन, हमने उसका जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है वो हमने सी टू एच फोर के लिए दिया हुआ है। दूसरा हम एग्जाम्पल यहाँ पे देख रहे हैं प्रोपीन, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला है सी थ्री एस सिक्स, वो प्रोपीन यहाँ पे है। ये एल्कीन्स के जो कंपाउंड्स हम यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं। नेक्स्ट वन इज अल्काइंस। यहाँ पे जितने भी कंपाउंड्स होते हैं उनमें ट्रिपल बॉन्ड बनता है, और जैसे हम एग्जांपल यहाँ पे देख पा रहे हैं सी टू एस सिक्स। और यहाँ पे हाँ एक बात और इम्पोर्टेंट गौर करने की है, जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है वो आपको ज़रूर याद रखना है। एल्केन्स का क्या होता है, अल्कीन्स का क्या होता है और एल्कीन्स का क्या है। C N S two N plus two alkanes के लिए, C N S two N alkenes के लिए, और C N S two N minus two ये अल्काइंस के लिए हो जाता है। जैसे हम इथाइन और प्रोपाइन का यहाँ पे एग्जाम्पल्स भी देख रहे हैं बच्चों।
Okay, now coming to the next topic, alkyl group. What are alkyl groups? The group which is formed by the removal of one hydrogen atom from an alkane molecule is known as alkyl group. बच्चों, जितने भी हमारे एल्केन ग्रुप्स होते हैं जिनको हम मीथेन, ईथेन, ब्यूटेन, प्रोपेन के नाम से जानते हैं, जब उनके मॉलिक्यूलर फार्मूला या मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर से अगर हम एक हाइड्रोजन एटम को रिमूव कर देते हैं और तब उनकी जो फॉर्मेशन होती है उसको हम एल्काइल ग्रुप कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल्स यहाँ पे हम एग्जांपल के रूप में दे रहे हैं मीथेन के लिए मिथाइल ग्रुप, इथेन के, इथेन के लिए ethyl group. So these are known as alkyl groups. Okay, अब आ जाते हैं बच्चों नॉमेनक्लेचर। जितने भी हमारे जो कंपाउंड्स बनते हैं Carbon के द्वारा, जिनको हम अल्केन्स कहते हैं, अल्कीन्स कहते हैं, अल्काइंस कहते हैं, ये जब इनकी बॉन्ड फॉर्मेशन होती है, इनका स्ट्रक्चर फॉर्मूला बनता है, तो इनका जो, जो, जो मॉलिक्यूल जो बनता है उनको किस नाम से पुकारा जाए, कैसे पुकारा जाए और उनका स्ट्रक्चर फॉर्मूला क्या होगा, इस तरह का स्पेशली जो इन मॉलिक्यूल्स को जो नाम दिया जाता है बच्चों, वो हमारी एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जिसका नाम है international union of pure and applied chemistry. ये हमारी एक इंटरनेशनल एक ऑर्गेनाइजेशन है यूनिवर्सल बेसिस पे, जो जितने भी केमिकल्स दुनिया में पाए जाते हैं या एलिमेंट्स पाए जाते हैं और जो कंपाउंड्स है, केमिकल कंपाउंड्स वो बनाए जाते हैं, उनका नाम रखने के लिए ये ऑर्गेनाइजेशन बाउंड्स होती है। Carbon Compounds के लिए यहाँ पे हमारे पास दो पार्ट्स हैं। जो नंबर ऑफ Carbon एटम्स है उसको हम ए एल के पार्ट से जो है वो चूज़ करते हैं, और जो उसके बाद जो उसकी बॉन्डिंग बनती है बच्चों, चाहे वो फर्स्ट बॉन्डिंग हो, आ, सिंगल बॉन्डिंग हो, डबल बॉन्डिंग हो, ट्रिपल बॉन्डिंग हो, उसको हम Primary सुफिक्स के तौर पे लेते हैं। तो किस तरह से हम नाम रखते हैं हम आगे की स्लाइड्स में देखते हैं। देखिए जहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन्स बच्चों आप स्लाइड में आपको दिखाई दे रहा है, नंबर ऑफ कार्बन्स जिस मॉलिक्यूल में वन होगा उसको M E T H meth के नाम से, जो अल्क, अल्क यानी कि जो पहला पार्ट है नाम का उसको मिथ के नाम से, नंबर ऑफ Carbon टू है तो इथ, तीन है तो प्रप, चार है तो बट, पाँच है तो पेंट, सिक्स हेक्स, इस तरह से हम नंबर ऑफ Carbon के हिसाब से उनको जो एल्क वाला जो हमारा पार्ट है उस तरह से हम उनको नाम रखते हैं। जैसे अल्केन्स है। जो सेकंड पार्ट है जिसको हम सुफिक्स के तौर पे लेते हैं बच्चों, वो होता है ए एन ई। जैसे पहले हमने एल्क ले लिया है और जो ए एन ई जो सेकंड वाला पार्ट होता है वो डिसाइड करता है कि उसमें मॉलिक्यूल्स में नंबर ऑफ बॉन्ड्स कितने हैं। अगर सिंगल बॉन्ड है बच्चों तो एन आ जाता है ए एन ई। अगर मॉलिक्यूल डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन से बना है तो ई एन ई ईन आ जाएगा। जैसे मीथेन और मीथेन, और जैसे इथेन, इथीन, प्रोपेन, प्रोपीन, इस तरह से। और अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो वाई एन ई आइन आ जाता है, जैसे इथेन, इथेन, इथीन और ethyne. So in that way we can you know, uh, remember the name of each and every kind of chemical compound which is used to be formed by the carbon. So thus we can say बच्चों, single bonded formation compounds L plus N alkane, double bonded formation compounds ALK plus ene alkene, and triple bonded formation compounds is ALK plus YNE alkyne. So in that way you can easily identify, you can easily recall and remember the name of the chemical compounds formed by the carbon. Now we are coming to the next topic बच्चों, जिसको हम फंक्शनल ग्रुप्स के नाम से जानते हैं। An atom or a group of atoms which decides the properties of a carbon compound is called a functional group. जितने भी बच्चों कुछ Carbon Compounds जितने भी, चाहे वो सिंगल बॉन्ड से बने हों, डबल बॉन्ड से बने हों और ट्रिपल बॉन्ड से बने हों, उस की जो प्रॉपर्टी, जो Carbon कंपाउंड की जो प्रॉपर्टी है, जो ग्रुप ऑफ एटम डिसाइड करता है, उसको हम फंक्शनल ग्रुप कहते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे हम देख रहे हैं यहाँ पे पहले एग्जांपल्स में हेलो, हेलो ग्रुप्स होते हैं जो क्लोरीन, ब्रोमीन एटसेट्रा, और इनको एन के साथ जोड़ा जाता है। जैसे हमने देख रहे हैं यहाँ पे मीथेन के साथ हमने क्लोरीन को जोड़ा है तो वो क्लोरोमीथेन हो जाएगा। अगर हमने ईथेन के साथ ब्रोमीन को जोड़ा है तो वो ब्रोमोईथेन हो जाएगा। सेकंड हमारा जो फंक्शनल ग्रुप होता है बच्चों एल्कोहल, जो ओ एच से हम डिसाइड करते हैं। अब इसको हम, इसका नाम जब हम इसको प्रोनाउंस करेंगे तो वो ओल हो जाता है, ओ एल ओल। जैसे एग्जाम्पल में हम देख रहे हैं मीथेन के साथ हमने अगर एल्कोहल का एक कंपाउंड जोड़ा, ओ एच जोड़ा, तो वो मीथानॉल हो जाएगा। ईथेन के साथ जोड़ते हैं इथानॉल हो जाएगा। प्रोपेन के साथ जोड़ते हैं propanol, butanol, hexanol, in that way. Third जो हमारा फंक्शनल ग्रुप है बच्चों एल्डिहाइड, वो एल्डिहाइड का हमारा जो है, जो कंपाउंड है वो सी एच ओ के रूप में हम वहाँ पे जोड़ते हैं। और जब भी एल्डिहाइड ग्रुप एक किसी Carbon Compounds के साथ जुड़ता है बच्चों, तो उसके नाम को हम प्रोनाउंस करते हैं, वो हो जाता है अल। जैसे पहले वाले हमने अल्कोहल ग्रुप में ओल बोला था, मीथानोल, यहाँ पे मीथानल, इथानल, इस तरह से उसको प्रोनाउंस करेंगे। जैसे एग्जाम्पल में हम देख रहे हैं मीथानल, मीथेन के साथ हमने एल्डिहाइड ग्रुप जोड़ा है, it will be called as methanal. Ethane के साथ जोड़ेंगे ethanal. Fourth one is carboxylic acid, C O O H, now it will become oic acid. Methane के साथ जोड़ेंगे मीथानोइक एसिड, ईथेन के साथ जोड़ेंगे इथानोइक एसिड, प्रोपेन के साथ जोड़ेंगे propanoic acid. So in that way we can pronounce the exactly in a very clear way the name of the chemical compounds. Fifth one functional group is ketone.
सी ओ डबल बॉन्ड्स के साथ है। और इसको जब भी हम जोड़ते हैं बच्चों तो नाम हम प्रोनाउंस करेंगे केमिकल कंपाउंड्स का जो Carbon के द्वारा बन रहा है ऑन। मीथेन के साथ जोड़ेंगे मीथानॉन, इथेन के साथ जोड़ेंगे इथानॉन, प्रोपेन जोड़ेंगे propanone. So in that way बच्चों हम फंक्शनल ग्रुप्स को जो है अंडरस्टैंड कर सकते हैं और उनको किसी भी अगर कंपाउंड्स में आपके बोर्ड्स के एग्जाम्स में या कहीं भी आपसे पूछा जाता है क्वेश्चंस के रूप में, तो इस तरह से आप फंक्शनल ग्रुप को उसको अपने मीथेन के साथ या किसी भी Carbon Compounds के साथ जोड़ के उसके नाम को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे कुछ नॉमेनक्लेचर्स दे रहे हैं बच्चों फंक्शनल ग्रुप्स के, halogen, alcohol, aldehyde, ketone, carboxylic acids, ये हमने ऑलरेडी आपको बता दिया है। एग्जाम्स, एग्जाम्पल्स भी यहाँ पे दिए हुए हैं, जैसे क्लोरोप्रोपेन है, ब्रोमोप्रोपेन है, प्रोपेनॉल, प्रोपेनल, प्रोपेनॉन, पायरोनोइक एसिड, सारे फंक्शनल ग्रुप्स को Carbon Compounds के साथ जोड़ के यहाँ पे नाम दिया गया है। नेक्स्ट वन इज बच्चों एक हमारा it's very important topic homologous series. आपने बहुत सुना होगा और पढ़ा भी होगा अपनी जो है बुक में। Homologous series is a group of carbon compounds having similar structure, similar chemical properties and whose successive member is different by a CH2 group. Carbon के वो सारे के सारे कंपाउंड्स जिनकी स्ट्रक्चर जो है वो बिल्कुल सिमिलर होती है, सेम होती है, जिनकी केमिकल प्रॉपर्टीज हैं बच्चों वो बिल्कुल सेम होती है, लेकिन उनका ठीक जो सक्सेसिव जो ग्रुप होता है, जो नेक्स्ट कंपाउंड होता है उसमें और पहले वाले कंपाउंड में सिर्फ जो फ़र्क होता है एक सी एच टू ग्रुप का हो जाता है। इन द सेंस उसका जो नेक्स्ट सक्सेसिव कंपाउंड बनता है उसमें एक Carbon एटम जोड़ दिया जाता है और दो हाइड्रोजन एटम जोड़ दिए जाते हैं बच्चों। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे हम एग्जाम्पल्स के तौर पे देखते हैं। और बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपके बोर्ड्स के एग्जाम्स में बहुत बार पूछा जाता है होमोलोगस सीरीज़ क्या होती है, और अल्केन्स, अल्कीन्स और अल्काइंस के होमोलोगस सक्सेसिव वो आपको कंपाउंड्स पूछ लेते हैं। It is very easy to make. जैसे अल्केन्स हमारे पास पहला है सी एच फोर मीथेन। अगर सी एच फोर में हम फिर से एक सी एच टू ग्रुप जोड़ दें, एक Carbon एटम और दो हाइड्रोजन एटम, तो सी की जगह टू और एच की जगह एच सिक्स आ जाएगा, तो वो सी टू एच फोर सिक्स बन जाएगा। In the same way next one is C three H eight, in the same way C four H ten. ऐसे ही हम अल्कीन्स के बारे में बात कर सकते हैं। इसका पहला कंपाउंड है सी टू एच फोर। अगर इसमें हम एक Carbon एटम और दो हाइड्रोजन एटम जोड़ देते हैं तो नेक्स्ट वन होगा C three H six, C four H eight, C five H ten.
इसी तरह से हम एल्काइंस के बारे में भी बात कर सकते हैं। एल्काइंस सी टू एच टू जो इसका पहला कंपाउंड होता है, अगर सक्सेसिव में हम हर सक्सेसिव कंपाउंड में सी एच टू का एक जो ग्रुप उसमें जोड़ देते हैं तो नेक्स्ट होगा C three H four, next उससे नेक्स्ट होगा सी फोर एच सिक्स, उससे नेक्स्ट होगा नेक्स्ट होगा C four C five H eight. So in that way बच्चों हम होमोलोगस सीरीज जो है वो हर कंपाउंड्स की, चाहे वो अल्केन्स हो, अल्कीन्स हो, अल्काइंस हो, उसकी इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं और सिर्फ और सिर्फ एक सी एच टू ग्रुप जोड़ के उसके नेक्स्ट सक्सेसिव Carbon कंपाउंड जो हैं वो होमोलोगस सीरीज के रूप में बना सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं और याद कर सकते हैं। जैसे हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, कुछ एल्डिहाइड्स के, अल्कोहल्स के और कार्बोक्सिलिक एसिड्स के भी यहाँ पे सक्सेसिव ग्रुप दिए हुए हैं। बस आपको क्या करना है बच्चों, वो जिस भी कंपाउंड्स के सपोज आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है उसका पहले कंपाउंड का सिर्फ फार्मूला आपको याद होना चाहिए। जैसे aldehydes H C H O, alcohol C H three O H, carboxylic acid C H three C O O H. हर कंपाउंड में सिर्फ और सिर्फ सी एच टू ग्रुप जोड़ते चले जाइए, एक Carbon एटम और दो हाइड्रोजन एटम, उसके सक्सेसिव कंपाउंड्स बनते चले जाएंगे और होमोलोगस सीरीज आपकी प्रिपेयर हो जाएगी।
अरे वाह, ये तो आपने अ, समझाया भी और साथ में अ, एक इंटरेस्टिंग वे ऑफ एक्सप्लेनेशन और उसको लर्न करने का एक इजी वे बताया आपने सर।
जी जी बिल्कुल।
<laughs>
आप बच्चों को यू नो कुछ खास करके साइंस में जब कुछ कॉन्सेप्ट क्लैरिटी जब हो जाती है तो भूलने की जो पॉसिबिलिटी होती है वो काफ़ी कम हो जाती है।
वो कम हो जाए। बिल्कुल, और वैसे भी टेंथ है तो अगर कोई चीज़ सिंबॉलिक वे से, जिसे हम कहते हैं सांकेतिक रूप से समझना, अंडरस्टैंड करना, तो वो होती है तो वो कॉन्सेप्ट लाइफ लॉन्ग लर्न रहते हैं।
हाँ जी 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 बिल्कुल। ओके, नाउ बच्चों सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स की हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। ये कई बार पूछा भी जाता है आपके एग्जाम्पल्स के साथ, तो हम एक जस्ट हैव ए लुक कि इसमें डिफरेंसेस क्या-क्या होते हैं मेंस।
इसमें डिफरेंसेस के साथ सर एक और क्वेरी मेरे जहन में थी, बहुत इंटरेस्टिंग, कि आमतौर पे जब हम वेजिटेबल ऑयल की और घी की बात करते हैं तो आजकल बहुत लोग कॉन्शियस हैं तो बहुत पढ़ते हैं इसमें ये सैचुरेटेड है, ये अनसैचुरेटेड है, तो इसका ये क्या कॉन्सेप्ट है और इसमें क्या डिफरेंस है, ये एक बार समझाइए सर।
जी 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 बताइए प्लीज़। ओके जी मैम, ये आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है बच्चों, और ये कई बार आपके ना प्रैक्टिकल वे में जब डे टू डे से रिलेटेड एक्टिविटी जोड़ी जाती हैं तो कई बार इस तरह के सवाल भी आपके क्वेश्चन पेपर में आते हैं, बोर्ड एग्जाम्स में भी। अब हम जैसे आ, एक बार इसको देख लें कि पहले एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग देख लें डिफरेंसेस की, फिर मैम के हम इस सवाल का भी जवाब देते हैं। जैसा कि हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में सिंगल बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, अनसैचुरेटेड में डबल बॉन्ड भी होता है, ट्रिपल बॉन्ड भी होता है। उसमें सारे के सारे सैचुरेटेड में अल्केन्स आते हैं और अनसैचुरेटेड में अल्कीन्स और अल्काइंस जो प्रोडक्ट्स हैं वो आ जाते हैं।
और जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बच्चों, उनकी जो कंसंट्रेशन होती है Carbon की वो लेस होती है कंपेरेटिवली, और हाइड्रोजन की ज़्यादा होती है। और ठीक उसका उल्टा होता है बच्चों अनसैचुरेटेड में, वहाँ पे Carbon की अमाउंट थोड़ी ज़्यादा होती है कंपेरेटिवली और हाइड्रोजन की जो अमाउंट है वो बच्चों कम होती है। नेक्स्ट वन, इसमें सिंगल बॉन्ड फॉर्मेशन है सैचुरेटेड में, तो ऑटोमेटिकली बच्चों ये लेस रिएक्टिव होते हैं और स्टेबल हो जाते हैं, इनका जो नेचर है। और डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड होते हैं अनसैचुरेटेड में, तो वो जो है थोड़े हाईली रिएक्टिव होते हैं कंपेरेटिवली और जो है लेस स्टेबल होते हैं। और जो बच्चों जब सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स के जो प्रोडक्ट्स हैं उनको जब बर्न किया जाता है एयर में, तो वो क्लीन ब्लू जो है एक फ्लेम देते हैं, उसके रूप में जलते हैं। नॉन सूटी फ्लेम होती है, बिल्कुल क्लियर, वो वातावरण को प्रदूषित भी नहीं करती है। और जलने के बाद ये कोई किसी तरह के अवशेष जो हैं जलने के बाद वो नहीं छोड़ते हैं। लेकिन ठीक इसका उल्टा होता है अनसैचुरेटेड में, वो एक येलो फ्लेम के साथ जुड़ते हैं, शूटी फ्लेम देते हैं धुएँ वाली, और वातावरण को भी थोड़ा सा प्रदूषित करते हैं, और जलने के बाद थोड़े जो है अवशेष भी वो बाकी छोड़ते हैं। And usually obtained from fossilized plants, animals materials, saturated, और अनसैचुरेटेड में बच्चों मोस्टली फ्रॉम प्लांट्स। अब आते हैं मैम के सवाल पे। बहुत अच्छा मैम ने सवाल पूछा। बच्चों हम इसके बारे में आगे पढ़ेंगे भी। एक हाइड्रोजनेशन रिएक्शन होती है, आपने पढ़ा होगा। उसमें क्या होता है, जितने भी जैसे वेजिटेबल्स ऑयल्स जो होते हैं हमारे, आपने सुना होगा, जो आप घर में इस्तेमाल भी करते होंगे, वो सारे के सारे क्या होते हैं, सैचुरेटेड कंपाउंड्स होते हैं। सो, उसमें क्या होता है, जब उसको कन्वर्ट करते हैं उसमें क्या होता है, एक हाइड्रोजन एटम जो है हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को जोड़ दिया जाता है। जब उसमें जोड़ते हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स को, उसमें जोड़ने के बाद क्या होता है कि जो उसकी डबल बॉन्ड है जो ऑयल की, वो डबल बॉन्ड है वो सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाती है और वो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स यानी घी में कन्वर्ट हो जाता है। तो वो थोड़ा लेस फैटी भी होता है मैम।
जी।
तो उस तरह से वी कैन से कि जो है ये जो ऑयल है उसको घी में परिवर्तित करने के लिए अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स को सैचुरेटेड में हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के द्वारा वो दौड़ा जो है बनाया जाता है। आई होप ये चीज़ क्लियर हो गई होगी आपको।
बिल्कुल, ये चीज़ तो स्पष्टता से समझ में आई।
और हमेशा इस रिएक्शन का जो नाम होता है बच्चों वो हाइड्रोजनेशन रिएक्शन होता है।
हाइड्रोजनेशन रिएक्शन, और इसी के साथ एक चीज़ और एक्शन दे रही है वो है टाइम।
जी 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 जी
तो समय बहुत कम है, चंद पलों में बचे हुए हम टॉपिक को जल्दी से कवर अप करते हैं सर।
हाँ, हम जल्दी जल्दी आ रहे हैं। ओके हाँ बच्चों, जैसे हमने लास्ट टाइम हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था, डायमंड एंड ग्रेफाइट में दोनों एलोट्रोप्स Carbon के ही होते हैं। डायमंड में जो है फोर इलेक्ट्रॉन्स दूसरे फोर इलेक्ट्रॉन्स के साथ जुड़ते हैं और ग्रेफाइट में सिर्फ तीन इलेक्ट्रॉन जुड़ते हैं, एक इलेक्ट्रॉन जो है वो फ्री रह जाता है। उसमें थ्री डायगोनल जो टेट्रागोनल स्ट्रक्चर होती है, इसमें हेक्सागोनल लेयर की स्ट्रक्चर होती है। और जो डायमंड है वो हार्डेस्ट नॉन नेचुरल मटेरियल होता है but poor conductor of electricity है। और ग्रेफाइट जो है वो एक गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है due to the movement of free electrons.
केमिकल प्रॉपर्टीज बच्चों Carbon Compounds के बारे में हम जान लेते हैं थोड़ा। Combustions, burning in oxygen, combustion करता है, ऑक्साइड्स देता है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है हीट और लाइट के, आ, प्रोडक्शन की वजह से, और सैचुरेटेड कंपाउंड्स हमेशा क्लीन फ्लेम देते हैं जैसे कि हम बता चुके हैं ऑलरेडी। कुछ रिएक्शंस हैं जो जैसे ऑक्सीडेशन है इथेनॉल के साथ, एडिशन रिएक्शंस हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स की और हाइड्रोकार्बन्स की in the presence of catalyst such as palladium और निकेल। सब्सटीट्यूशन रिएक्शंस हैं जहाँ पे एटम और ग्रुप को रिप्लेस किया जाता है किसी दूसरे कंपाउंड्स में। इथेनॉल है एक हमारा बच्चों जो Carbon कंपाउंड जिसकी केमिकल प्रॉपर्टीज ये लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे। जितने भी अल्कोहलिक प्रोडक्ट्स होते हैं उनका मेन इंग्रेडिएंट्स होता है और ये सोलवेंट होता है, देयरफॉर यह बहुत सारी मेडिसिन्स में भी इसका इस्तेमाल होता है। इसके रिएक्शंस हैं जैसे सोडियम के साथ। आ, next one is ethanoic acid जो एक Carbon Compounds मोस्टली है हमारा, कई बार पूछा जाता है इसके बारे में। इसको हम एसिटिक एसिड भी बोलते हैं और ये फाइव टू टेन परसेंट सोल्यूशन होता है एसिटिक एसिड का, जिसमें विच इज़ कॉल्ड विनेगर, और विनेगर एक प्रिजर्वेटिव के रूप में इस्तेमाल करते हैं पिकल जैसे प्रोडक्ट्स में। मेल्टिंग पॉइंट होता है टू नाइन्टी केल्विन का और ये फ्रीज हो जाता है बच्चों कोल्ड क्लाइमेट्स में, और इसीलिए इसको ग्लेशियल एसिटिक एसिड भी बोलते हैं। एस्टेरिफिकेशंस ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया है, कुछ रिएक्शंस हैं। एक और इम्पोर्टेंट बच्चों, एक रिएक्शंस होती है हमारे पास सैपोनिफिकेशन, ये साबुन बनाने के लिए इस्तेमाल होती है। On treating with sodium hydroxide which is an alkali, the ester is converted back to alcohol and sodium salt of carboxylic acid. This reaction is known as saponification because it is used in the preparation of soap, जैसे कि हम रिएक्शंस में देख रहे हैं यहाँ पे। नाउ बच्चों एक हमारा लास्ट टॉपिक है इसमें, आ, ma'am it, it is also you know very interesting topic है कि जो साबुन होता है वो, वो काम कैसे करता है।
जी
You know हम थोड़ा सा, आ, यहाँ पे पिक्चर के द्वारा हम देख लेते हैं।
बिल्कुल।
आ, जो आप स्लाइड्स में बच्चों देख रहे हैं वहाँ पे नीले रंग का आपको डस्ट जो दिखाया गया है, जो जिसको आप आम भाषा में मैल बोलते हैं, ऑयली प्रोडक्ट जो होता है जो कपड़ों पे लग जाता है। जब आप, आ, डिटर्जेंट का या साबुन का यूज़ करते हैं बच्चों, उसमें क्या होता है, साबुन एक स्ट्रक्चर बनाता है, उस संरचना को, स्ट्रक्चर को हम मिसेल कहते हैं। उस मिसेल का बच्चों जो बाहर का पार्ट होता है आयोनिक होता है, हाइड्रोफिलिक, जो पानी के साथ चिपकता है, और जो अंदर वाला भाग होता है वो कार्बोक्सिलिक होता है, जिसको हम नॉन आयोनिक होता है और जो मैल के साथ चिपकता है। और ये मैल के साथ चिपकने के बाद मिसल फॉर्मेशन बनता है और जब उसमें आप पानी डालते हैं खूब सारा तो वो सारा का सारा जो मैल है, जो ऑयली प्रोडक्ट है, जो डस्ट मटेरियल है कपड़े पे, उसको वो वॉश आउट कर देता है। So in that way this is the cleaning action of soaps. Now ji
बिल्कुल, तो ये क्लोनिंग एक्शन ऑफ सोप है और माफ़ी चाहूँगी कि अब आगे का एक्शन बताने का समय।
आ आई थिंक एक छोटा सा बच्चा बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बस एक पॉइंट हम आपको बता देते हैं।
जी जी
कई बार पूछा जाता है, बच्चे भी बड़े क्यूरियोसिटी होते हैं पूछ जानने के लिए, सोप्स और डिटर्जेंट्स में क्या फ़र्क होता है।
बिल्कुल।
सोप्स जो हैं बच्चों वो कैल्शियम और मैग्नीशियम साल्ट्स होते हैं और वो हार्ड वाटर में कभी काम नहीं करते हैं, हमेशा पूछा जाता है। बिकॉज सोडियम और पोटेशियम साल्ट जो होते हैं बच्चों सोप्स के, वो हार्ड वाटर के अंदर कैल्शियम और मैग्नीशियम साल्ट्स होते हैं जिनके साथ वो रिएक्शन नहीं करते हैं और करते हैं, और वो उसकी करने की वजह से क्या होता है, वो स्कम की फॉर्मेशन, प्रेसिपिटेट की फॉर्मेशन बना देते हैं, जिसकी वजह से वो रिमेन्स रह जाता है पार्टी में, वो सॉल्यूशन नहीं होता, वाटर में जो है सोल्यूबल नहीं होता है और जिसकी वजह से वो कपड़े ठीक से नहीं धुलते हैं। ठीक इसका उल्टा डिटर्जेंट्स में है, वहाँ पे ये रिएक्शंस होती है उनके साल्ट्स के बीच में, जिसकी वजह से बहुत सारा फॉर्म्स बनता है और कपड़े आसानी से धुल जाते हैं।
आसानी से धुल जाते, सॉल्युबल होता है।
जी जी
और इसी के साथ सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अ, समय कम था लेकिन गागर में सागर अ, भरी, बहुत बहुत शुक्रिया।
जी,
Thank you so much sir.
thank you, thank you बच्चों, थैंक यू, नमस्कार।
और इसी के साथ आइए जल्दी से हम अपने कार्यक्रमों के स्केड्यूल पर एक नज़र मार लेते हैं, जिसमें प्रातःकाल हम शुरुआत करते हैं योग शक्ति के कार्यक्रम से। दोपहर को 12 बजे हम जो है वो दिखाते हैं इंक्लूसिव क्लासरूम का हमारा जो खास कार्यक्रम है। बीच-बीच में इसके अलावा हमारे Special Live चलते हैं। और अभी इस कार्यक्रम के तुरंत बाद हमारे ई विद्या के चैनल नंबर 6 टू 12 पर आप हमारा स्पेशल एक घंटे का ट्रेनिंग सेशन देख सकते हैं, जिसका टॉपिक है गणित के शिक्षण और अधिगम के लिए डिजिटल गेम्स और ऐप्स। तो इसे आप ट्यून अप करिए शाम के 5 बजे तक हमारे ये लाइव लगातार चलते हैं। शाम को 5 बजे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के इनिशिएटिव से सहयोग हमारा स्पेशल कार्यक्रम। और चूंकि आज फ्राइडे है, शुक्रवार है, तो आज हम शाम को 5:30 से 6:30 भी हमारा एक स्पेशल कार्यक्रम होता है। तो आप ट्यून अप करते रहिए, हमारे कार्यक्रम देखते रहिए। और इसी के साथ फिलहाल अभी के लिए इस सेशन में, इस कार्यक्रम में इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिए और प्रसन्न रहिए। नमस्कार।